हेलो दोस्तों, जय शिव शंभू। तो दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कल के दिन का मार्केट का एनालिसिस और देखेंगे कल मार्केट में हम कैसे वर्क कर सकते हैं अगर मार्केट में गैप अप, गैप डाउन या फिर फ्लैट ओपनिंग होती है, ठीक है। ओके गाइस, तो ये Nifty फिफ्टी का चार्ट है फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पे। अगर आप देखेंगे हमने आज ये ट्रेंड लाइन मार्क की थी, ठीक है। इसी के अकॉर्डिंग गाइस हमें कल के दिन के trade एग्जीक्यूट करने का मौका मिल सकता है। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो एक साइडवेज रेंज, ठीक है, हमारा मार्केट एक साइडवेज रेंज में चल रहा है और ये हमने मार्क करा हुआ है guys as a supply zone का एरिया, ठीक है, as a supply zone near about guys eighteen thousand two hundred fifty के अराउंड। एंड ये है गाइस अपना एक डिमांड जोन का एरिया, ठीक है, ये है अपना डिमांड जोन, इसका लेवल है नियर अबाउट 17,800, ठीक है। तो इसको आप ध्यान रखेंगे। एंड गाइस इस रेंज के अंदर भी मार्केट चल रहा है इस ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लेके, ठीक है। अगर आप देखेंगे कॉन्टिन्यूसली गाइस सिक्सटीन से, ठीक है, सिक्सटीन ऑफ जनवरी से गाइस ये कॉन्टिन्यूसली इसी ट्रेंड लाइन का सपोर्ट ले रहा है और आज भी गाइस इसी ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लिया है। तो बेसिकली गाइस अगर कल मार्केट गैप अप ओपन हो जाता है, देखिए हमारे पास आ, ये ही हाई है, ठीक है, ये एक हाई है रिजेक्शन का जो कि है एटीन थाउजेंड टू हंड्रेड के आसपास। तो गाइस अगर मार्केट गैप अप ओपन हो जाता है, ओके, कहीं भी गाइस यहाँ कहीं ओपन होता है तो कॉन्टिन्यूसली गाइस ऊपर की तरफ भी चल सकता है ये और नीचे की तरफ भी चल सकता है। इस वक्त गाइस अगर सेंटर में मार्केट ओपन होता है दोनों तरफ चल सकता है। अगर डाउन जाता है तो पुट साइड जा सकते हैं और ऊपर की तरफ चलता है तो आप कॉल साइड चल सकते हैं। सिंपल सी स्ट्रैटेजी ये आपको एक फॉलो करनी है इसमें, ठीक है। एंड गाइस यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान रखनी है, अगर गैप अप इसके आसपास खुल जाता है 18,250 के अराउंड गाइस, बस यहाँ से हमें एक डाउन साइड का अच्छा trade मिल सकता है इस ट्रेंड लाइन तक का, मतलब ये ट्रेंड लाइन है 18,120, यहाँ तक के टारगेट के लिए आपको एक अच्छा पुट साइड का trade मिल सकता है। तो हम यहाँ पे पहली कैंडल का ब्रेकडाउन होने के बाद पहली 15 मिनट की, उसके बाद हम पुट साइड का trade एग्जीक्यूट कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो गाइस ये हमारा गैप अप का सिनेरियो रहेगा, ओके। और इसके ऊपर अगर यहाँ कहीं गैप अप खुला, इसके ऊपर डेफिनेटली अब तक रीटेस्ट नहीं होता तब तक कॉल साइड नहीं जाना, और रीटेस्ट होने के बाद आप कॉल साइड की एंट्री ले सकते हैं। और टारगेट के लेवल गाइस हमने कल भी डिस्कस किए थे, देखो मल्टीपल लेवल्स तो बहुत हैं, जैसे कि 18,320, उसके बाद गाइस एक मेन लेवल जो है वो 18,476, तो ये दो लेवल रहेंगे यहाँ पे अप साइड में, ठीक है। अगर मार्केट गैप अप होकर ऊपर की तरफ चलता है। अब गाइस हम देखेंगे अगर मार्केट में गैप डाउन ओपनिंग होती है तो गाइस जैसे कि ये ट्रेंड लाइन आप देख रहे हैं यहाँ पे क्या है, काफ़ी इंपॉर्टेंट सपोर्ट का लेवल बना हुआ है इस ट्रेंड लाइन के थ्रू। तो गाइस अगर गैप डाउन का सिनेरियो हम देखेंगे तो यहाँ पे एक ही सपोर्ट का जोन है, ठीक है, यहाँ सपोर्ट, यहाँ सपोर्ट, यहाँ सपोर्ट लिया मार्केट ने 18,080 के अराउंड, ठीक है। तो गाइस अगर यहाँ कहीं मार्केट गैप डाउन ओपन होता है तो देखिए सीधा नीचे भी आ सकता है मार्केट, किस लेवल तक, अप टू दिस लेवल, मतलब 18,020 का लेवल रहेगा इसका टारगेट का, ठीक है। एंड गाइस यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ भी चल सकता है इस ट्रेंड लाइन को रीटेस्ट करने के लिए। तो अगर यहाँ से रीटेस्ट करके नीचे वापस आता है, पहली कैंडल का लो तोड़ता है, तब भी आप पुट साइड का trade एग्जीक्यूट कर सकते हैं। और अगर गैप डाउन करने के बाद ऊपर वापस इसके ऊपर रीटेस्ट होकर सस्टेन हो गया, तब फिर हम दोबारा से कॉल साइड जा सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा गैप डाउन का सिनेरियो रहेगा दोस्तों। और इसके अलावा गाइस अगर मार्केट बहुत ज़्यादा गैप डाउन ओपन हो जाता है, बहुत ज़्यादा मतलब इस लेवल के आसपास 18,020 के आसपास अगर ओपन हो जाता है सीधा, तो दोस्तों यहाँ से भी मार्केट ऊपर चल सकता है कॉन्टीन्यूसली। तो इस कंडीशन में हम कॉल साइड का ट्रेड कर सकते हैं, बट क्वांटिटी आपको कम रखनी है। और इसके नीचे अगर रिटेस्ट होकर सस्टेन होता है तो गाइस लेवल्स हैं आपके यहाँ पे, ठीक है। ये लेवल है एक, एक ये लेवल है, जैसे कि ये लेवल है 17,940, ये लेवल है 17,880 और ये लेवल है 17,800। तो इन लेवल्स तक आप स्टेप बाय स्टेप ट्रेड कर सकते हैं पुट साइड का, ठीक है। तो गाइस ये हमारा गैप डाउन का सिनेरियो रहेगा Nifty फिफ्टी के अंदर। इसके अलावा दोस्तों अगर फ्लैट ओपनिंग हो जाती है तो यहाँ पे फिर आपको ये ट्रेंड लाइन फॉलो करनी पड़ेगी, ठीक है। ये ट्रेंड लाइन ऐसे करके फॉलो कर लेंगे, फ्लैट ओपन होता है, इसके ऊपर रिटेस्ट होकर सस्टेन होता है। कॉल साइड देखो टारगेट कहाँ तक का रहेगा, आज का हाई 18,200 और इसके बाद गाइस 18,250 के अराउंड आपके टारगेट रहेंगे, ठीक है। इसी तरीके से अगर मार्केट, ये देखिए यहाँ पे क्या है, एक अपने सपोर्ट की बात की है, आपको ये हेड एंड शोल्डर पैटर्न भी दिख सकता है, ये देखिए, ठीक है। तो अगर फ्लैट ओपन हो गया गाइस मार्केट इसके नीचे आता है तो आप यहाँ पे पुट साइड का ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। और यहाँ से गाइस मार्केट डायरेक्ट नीचे आ सकता है क्योंकि बहुत ज़्यादा पॉइंट नहीं है, लगभग सिक्स, लगभग कितने पॉइंट है गाइस इस लेवल से लगभग 80 पॉइंट के आसपास है, ठीक है ना। तो ये 80 पॉइंट डायरेक्ट आ सकते हैं, आप यहाँ पे ले सकते हैं। हो सकता है इसके बाद मार्केट इस नेक लाइन को रीटेस्ट करे, ठीक है, ये ध्यान रखना, फिर से नीचे की तरफ आ जाए। तो ये मूव गाइस आपको बहुत इंपॉर्टेंटली ध्यान रखना है यहाँ पे। एंड गाइस इसके अलावा हम देखेंगे डेली टाइम फ्रेम में आज मार्केट ने कैसी कैंडल बनाई है। तो आज की अगर हम कैंडल देखेंगे तो कल की इंडिसाइसिव कैंडल से बढ़िया कैंडल है, बेयरिश की कैंडल बनाई है। बट लेट्स सी गाइस कल हमें मार्केट में कैसे मूवमेंट देखने के लिए मिलती है। बट इस कैंडल के हिसाब से गाइस बताया जाए तो कुछ भी यहाँ पर रिजल्ट निकल कर अभी नहीं आएगा, ठीक है। तो चलो गाइस फिलहाल मार्केट बेयरिश का यहाँ पे कैंडल के हिसाब से बेयरिश तो है मार्केट, बट आजकल हमारा मार्केट ऊपर नीचे दोनों तरफ चल रहा है, तो कल हो सकता है ग्रीन कैंडल बन जाए, ओके। तो चलिए गाइस बात करेंगे हम Banknifty की। तो दोस्तों ये Banknifty का चार्ट है 15 मिनट के टाइम फ्रेम में, थोड़ा सा हमने अपडेट किया है चार्ट को इसके, आप देख लीजिए। ये ऐसा कुछ ट्रायंगल पैटर्न हमने बनाया है, यहाँ से रिजेक्शन, यहाँ से रिजेक्शन, यहाँ से रिजेक्शन, यहाँ सपोर्ट, यहाँ सपोर्ट, यहाँ सपोर्ट, ठीक है। तो ये हमने कुछ इसका पैटर्न गाइस अपडेट किया है, ओके। तो इसमें आपको ट्रेड एग्जीक्यूट कैसे करना है, तो देखो दोस्तों यहाँ पे क्या है, ये ट्रेंड लाइन आपको मार्क करनी है, क्योंकि इस पैटर्न के अंदर भी मार्केट ऑलमोस्ट सेवनटीन से गाइस, सेवनटीन डेट से लगभग गाइस यहाँ पे सपोर्ट दे रहा है मार्केट को, ठीक है ना, इन लेवल्स पे। अगर आप देखेंगे आज इसका ब्रेकडाउन करा है, मे बी गाइस ये रीटेस्ट हो रहा है, ओके। लेट्स सी गाइस इसका ब्रेकडाउन होकर नीचे आता है तो अच्छा डाउन साइड आ सकता है। तो बात करेंगे गाइस सबसे पहले यहाँ पे हम गैप अप की, अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है तो देखिए गाइस यहाँ पे ये लेवल है इंपॉर्टेंट लेवल forty two thousand seven hundred fifteen पे क्लोजिंग है, और ये लेवल है ऑलमोस्ट 42,800 का, ठीक है। तो इसके ऊपर अगर गैप अप ओपन होता है गाइस मार्केट कॉन्टिन्यूसली यहाँ से ऊपर चल सकता है इस ट्रेंड लाइन तक। तो गाइस यहाँ पे आप कॉल साइड जा सकते हैं, ठीक है, इस ट्रेंड लाइन तक, और ये ट्रेंड लाइन ऑलमोस्ट बैठेगी 43,000 के आसपास, ठीक है। तो ये गाइस गैप अप का सिनेरियो रहेगा और गैप अप खुलने के बाद मार्केट नीचे आता है। आपको ध्यान रखना है जब तक ये लो नहीं जाता, जो आज का लो है हमारा, तब तक आपको पुट साइड नहीं जाना है। और ये लो टूटने के बाद आप पुट साइड का ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। टारगेट के लेवल गाइस आपके रहेंगे 42,500 तक के। तो ऐसे करके गाइस गैप अप का सिनेरियो रहेगा। इसके अलावा गैप अप बहुत ज़्यादा ओपनिंग हो जाती है गैप अप की, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे भी मार्केट डाउन साइड आ सकता है, कॉन्टीन्यूसली हम पुट साइड का ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। पहली 15 मिनट की कैंडल का लो ब्रेक होने के बाद पुट साइड का ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। इस ट्रेंड लाइन तक हमारे टारगेट के लेवल रहेंगे। और गाइस यहाँ क्या हो सकता है, देखिए इस ट्रेंड लाइन के ही अकॉर्डिंग यहाँ पे ये चैनल के अकॉर्डिंग वर्क कर सकता है। तो हो सकता है गाइस यहाँ से मार्केट कल, ठीक है, गैप अप खुलने के बाद ऊपर की तरफ चला जाए इस लेवल तक, बट आपको ध्यान रखना है इस ट्रेंड लाइन का, ठीक है, यहाँ से रिजेक्शन लेके फिर नीचे की तरफ वापस आ सकता है। तो गैप अप खोल के मार्केट कॉन्टिन्यूसली ऊपर भी जा सकता है विदाउट रीटेस्ट के, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखना, विदाउट रीटेस्ट ऊपर जाता है मतलब गाइस डेंजर है, ठीक है, मार्केट में जो मूव है वो डेंजरस मूव है, ध्यान रखना। तो यहाँ से जा तो सकते हो कॉल साइड, लेकिन क्वांटिटी का अपना ध्यान रखना है और एसएल वगैरह का अपना ध्यान रखना है। तो दोस्तों ये हमारा गैप अप का सिनेरियो रहेगा। इसके अलावा अगर मार्केट में गैप डाउन ओपनिंग हो जाती है तो यहाँ पे अगर हम देखें तो ये हमारा एक सपोर्ट का लेवल है जो कि है 42,500 के आसपास। इसके आसपास मार्केट गैप डाउन ओपन होता है। इसके नीचे रीटेस्ट करके जब मार्केट सस्टेन होगा तभी इसमें पुट साइड जाना है। 42,250 का आपके टारगेट के लेवल रहेंगे। अदरवाइज गाइस अगर रीटेस्ट नहीं हुआ तो यहाँ से नीचे जाके थोड़ा ऊपर रिवर्स हो सकता है वापस, ठीक है। तो इस कंडीशन में कॉल साइड की स्कैल्पिंग हमें मिल सकती है, कॉल साइड की स्कैल्पिंग हम यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है गाइस। तो ये हमारा गैप डाउन का सिनेरियो रहेगा Banknifty में। और इसके बाद भी गाइस इसमें टारगेट मिल सकते हैं अप टू दिस लेवल, ठीक है। ये ट्रेंड लाइन तक हमें टारगेट मिल सकते हैं जो कि 41,900 तक के हमें टारगेट के लेवल दे सकती है। तो गाइस ये हमारा गैप डाउन का सिनेरियो हो गया Banknifty के अंदर। फ्लैट ओपनिंग में आपको ये ध्यान रखना है, यहाँ पे एक रिजेक्शन का एरिया है, तो इसके ऊपर अगर मार्केट रिटेस्ट होकर सस्टेन होता है कॉल साइड, ठीक है। और गाइस यहाँ से अगर ये लो तोड़ता है मार्केट तो हम यहाँ पे पुट साइड जा सकते हैं डायरेक्ट विदाउट रीटेस्ट 42,500 का आपका टारगेट के लेवल रहेंगे। तो गाइस ये हमारा Banknifty में फ्लैट ओपनिंग की भी बात हो गई है। बात करेंगे गाइस डेली टाइम फ्रेम में चल के मार्केट में कैंडल कैसी मिली है। तो गाइस अगर आप कैंडल देखेंगे तो काफ़ी अच्छी बेरिश कैंडल है। कल की जो इनडिसाइसिव कैंडल थी उसको पूरा खत्म कर दिया है, तो नेगेटिव सिग्नल तो है मार्केट में। बाकी गाइस हम कल देखेंगे मार्केट हमें क्या बता रहा है। आगे चलेंगे और बात करेंगे finnifty की। तो गाइस finnifty का चार्ट आपके सामने 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे ये देखिए, ठीक है। finnifty में गाइस ये हमने चार्ट पैटर्न इसमें बनाया हुआ है इसमें अभी, और इसमें गाइस अगर मार्केट में गैप अप ओपनिंग होती है तो कैसे आप ट्रेड करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे मार्केट में क्लोजिंग है 18,874, ठीक है। तो अगर मार्केट गैप अप होता है, ये आप देखिए इसमें भी ट्रेंड लाइन, यहाँ पे सपोर्ट, यहाँ सपोर्ट और यहाँ पे भी सपोर्ट, ठीक है। तीन सपोर्ट ऑलरेडी मिल चुके हैं इस ट्रेंड लाइन को। तो अगर इसके ऊपर जाता है गाइस मार्केट, देखो रेंज बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं है, ठीक है ना। रेंज बहुत बड़ी नहीं है ऑलमोस्ट गाइस ये है 18,920 और यहाँ पर है 19,000, तो मतलब 80 पॉइंट की रेंज है। तो हो सकता है गैप अप खुल के सीधा ऊपर की तरफ चलने लगे गाइस, तो क्वांटिटी कम करके यहाँ पे कॉल साइड का ट्रेड कर सकते हैं, 19,000 तक का आपका लेवल रहेगा, ठीक है। और अगर किसी तरीके से रीटेस्ट होकर सस्टेन हो जाता है तो बहुत ही अच्छी बात है, कॉल साइड का ट्रेड हमारा थोड़ा सेफ हो जाएगा। इसके ऊपर सस्टेन होगा रीटेस्ट होकर तो फर्दर हम कॉल साइड की तरफ मूव कर सकते हैं। टारगेट के लेवल अगर आप देखें गाइज यहाँ पे तो रहने वाले हैं, ये ट्रेंड लाइन उठा के गाइज यहाँ पे लगाएंगे, ठीक है। तो टारगेट के लेवल इसी ट्रेंड लाइन के अकॉर्डिंग निकलेंगे ये। तो गाइस यहाँ से अगर मूव करता है मार्केट इसके ऊपर तो टारगेट के लेवल आपके ये जो हमारी ट्रेंड लाइन आ रही है इसी के अकॉर्डिंग रहने वाले हैं, जो कि लेवल रहेंगे 19,120 तक के ऑलमोस्ट, ठीक है। बट इसके ऊपर रीटेस्ट होकर सस्टेन हो तभी कॉल साइड की तरफ जाना, क्योंकि यहाँ से अगर आप देखेंगे गाइस तो ऑलमोस्ट 100 पॉइंट है, ठीक है। तो रीटेस्ट हो जाए तो बहुत ही अच्छी बात है। तो यहाँ पे हम ऐसे करके कॉल साइड का ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। अगर गैप अप सीधा यहाँ पर ओपन होता है गाइस तो दोनों तरफ चल सकते हैं, ऊपर रिटेस्ट होके जाएगा, कॉल साइड चले जाएंगे और यहाँ से पहली कैंडल का लो ब्रेकडाउन करेगा तो हम पुट साइड जा सकते हैं। लेकिन टारगेट के लेवल गाइस यहाँ पे इस चैनल तक के ही रखेंगे, पहले टारगेट के लेवल इस चैनल तक ही रहेंगे, इसके नीचे, ठीक है, अगर आता है रिटेस्ट होकर सस्टेन होता है तब हम और फर्दर पुट साइड जा सकते हैं लेवल टू लेवल। तो गाइस ये हमारा गैप अप का सिनेरियो हो गया। इसके अलावा दोस्तों अगर मार्केट में गैप डाउन ओपनिंग हो जाती है तो ये लेवल मार्क कर लें 18,850 का लेवल, ठीक है। इसके यहाँ पे आके अगर रीटेस्ट होके सस्टेन होता है तब आप यहाँ पे पुट साइड का ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। टारगेट के लेवल आपके रहेंगे 18,760 के। और इसके बाद गाइस अगर मार्केट में और नीचे मूव करता है मार्केट तो गाइस यहाँ पे देखो फिर नेक्स्ट लेवल आपका एक बड़ा लेवल मिलेगा 18,680 का। बीच में मल्टीपल लेवल भी है गाइस, तो अभी उसको हम इग्नोर कर रहे हैं, बट हम लाइव मार्केट में आपके साथ होंगे तो उसको देख लेंगे, ठीक है। तो ये आपका नेक्स्ट लेवल, उसके बाद जो इसमें नेक्स्ट लेवल आएगा एंड टारगेट का वो 18,480। तो ऐसे करके गाइस हमारे इसमें टारगेट के लेवल रहेंगे पुट साइड के, ठीक है। एंड दोस्तों अगर मार्केट में गैप डाउन ओपनिंग हो जाती है यहाँ कहीं पर, ठीक है, या यहाँ कहीं, तो कॉन्टिन्यूसली पुट साइड का ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं एज अ स्कैल्पिंग, ठीक है। फिर यहाँ से मार्केट दोबारा इस लेवल को रीटेस्ट करने जा सकता है, तो यहाँ पे आप कॉल साइड का ट्रेड भी एग्जीक्यूट कर सकते हैं इस लेवल तक 18,880 तक। और उसके बाद गाइस फिर से मार्केट नीचे की तरफ आ सकता है finnifty का, ठीक है। उसके बाद उसका बड़ी सेलिंग हमें देखने के लिए मिल जाए तो यहाँ से भी आप पुट साइड का ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं दोबारा से, ठीक है। और सेफ ट्रेडर गाइस इसके नीचे अगर आ जाएगा मार्केट तो पुट साइड जाएंगे, ठीक है। तो गाइस ये हमारा गैप डाउन का सिनेरियो रहेगा finnifty के अंदर। एंड गाइस अभी बचता है फ्लैट ओपनिंग। देखो फ्लैट ओपनिंग होती है यहाँ से इस ट्रेंड लाइन के ऊपर रिटेस्ट होकर सस्टेन होता है call side up to this trend line, और इसके ऊपर सस्टेन हो जाता है तो अप टू यहाँ तक आपके टारगेट के लेवल रहेंगे इस ट्रेंड लाइन तक, ठीक है। और फ्लैट ओपनिंग होकर गाइस यहाँ से मार्केट नीचे आता है, इसके नीचे रिटेस्ट होकर सस्टेन होता है, तब आप यहाँ पे पुट साइड का ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो ये सिंपल से स्ट्रैटेजी रहने वाली है कल के दिन के हमारे मार्केट के लिए। एंड गाइस अभी हम क्या करेंगे, डेली टाइम फ्रेम में चलेंगे और देखेंगे finnifty को डेली टाइम फ्रेम में। तो गाइस आज का अगर आप चार्ट पैटर्न देखेंगे तो मार्केट बियरिश कैंडल होने के साथ साथ इनडिसाइसिव कैंडल भी है, मतलब इतना स्ट्रॉन्ग बियरिश कैंडल नहीं है ये, ठीक है। तो लेट्स सी गाइस कल हमें मार्केट में क्या देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ पर गाइस अपना एनालिसिस कंप्लीट होता है। तो मिलेंगे गाइस अपनी नेक्स्ट लाइव स्ट्रीमिंग में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम and thank you for watching guys.